राजस्थान कांग्रेस की आपसी तनातनी पर खूब मजे लेने वाली भारतीय जनता पार्टी अब खुद आपसी कलह में फंस चुकी है। जी हां, मध्य प्रदेश में होने वाले आगामी विधानसभा चुनावों में अपनी कुर्सी बचाने में लगी हुई भाजपा की शिवराज सरकार के अंदर मंत्रियों के बीच की तकरार अब सबके सामने आ चुकी है। यानी इस बार के चुनाव से पहले बीजेपी को एक के बाद एक कई बड़े झटके लगने वाले हैं, जिसके लिए वह अभी से अपनी लंगोट संभालने में लग चुकी है। तो दोस्तों, क्या है मध्य प्रदेश चुनाव को लेकर अब तक की सबसे बड़ी खबर, चलिए आपको विस्तार से बताते हैं। लेकिन अगर उससे पहले आपने हमारे चैनल देशनीति को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी दबा लें। नमस्ते, मेरा नाम सुमित है और आप देशनीति देख रहे हैं।
देश नीति केवल सच्ची और पक्की खबरें।
एमपी में बागी नेताओं के जरिए अपना साम्राज्य खड़ा करने वाली बीजेपी के लिए चुनाव से पहले एक बड़ी मुसीबत आन पड़ी है, क्योंकि इस साल के विधानसभा चुनावों में 200 सीटों पर जीत का दम भरती शिवराज सरकार अपनी पार्टी के अंदर मंत्रियों के बीच चल रहे आपसी कलेश के चलते बुरी तरीके से एक्सपोज हो गई है। जी हाँ, मध्य प्रदेश में बीजेपी अपने रूठे हुए नेताओं को बनाने के काम में जुटी हुई है। बीते दिनों बीजेपी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष विनय सहस्त्रबुद्धे ने सीएम shivrajsinghchouhan के गृह जिले सीहोर पहुंचकर पार्टी कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों से मुलाकात कर नाराज नेताओं को एक साथ लाने की कोशिश की थी। तो वहीं अब बीते सोमवार को सीएम चौहान ने भी अपनी पार्टी के रूठे हुए नेताओं के साथ बैठक की है, जहां इस बैठक का उद्देश्य पार्टी के भीतर चल रही आपसी खींचतान को कम करना है। बैठक में सीएम शिवराज ने नेताओं को दो टूक लहजे में कहा है कि ऐसी बयानबाजी ना करें जिससे पार्टी को आगामी चुनावों को लेकर नुकसान हो। आपको बता दें कि इस बैठक में परिवहन मंत्री गोविंद सिंह राजपूत, नगरीय प्रशासन मंत्री भूपेंद्र सिंह और पीडब्ल्यू मंत्री गोपाल भार्गव समेत कई नाराज नेता यानी कि विधायक मौजूद रहे। खबर है कि सीएम शिवराज ने सभी नेताओं से एक एक कर बात की है और उन्हें बनाने की कोशिश की है। जानकारी के मुताबिक सीएम शिवराज ने सभी नेताओं से बोला है कि चुनाव का समय है, इसलिए सबको बिठाकर समझाया जा रहा है। संवादहीनता का त्याग करें और ऐसा कोई बयान न दे जिससे पार्टी को नुकसान पहुंचे। हालांकि दोस्तों, इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि सीएम के समझाने और मनाने के बावजूद भी मध्य प्रदेश भाजपा खेमे में गोविंद सिंह राजपूत और भूपेंद्र सिंह के बीच तनातनी देखने को मिली है। गोविंद सिंह ने कहा है कि उनकी छवि खराब की जा रही है, जबकि भूपेंद्र सिंह का भी ठीक यही आरोप है। सागर जिले के बीजेपी विधायक ने भूपेंद्र सिंह पर ही हमला बोलते हुए कहा है कि वे सागर जिले में एक तरफा फैसले लेते हैं और संगठन भी खुद ही चला रहे हैं, जबकि गोविंद सिंह पहले ही भूपेंद्र सिंह पर हमला बोल चुके हैं। यानी दोस्तों, कुल मिलाकर मध्य प्रदेश में इस साल भाजपा विपक्षी कांग्रेस पार्टी के एक्शन मोड में आने से पहले ही अपनी पार्टी में चल रही आपसी लड़ाई, खींचतान, तनाव और फूट के चलते बुरी तरीके से हारने वाली है।
खैर, आप मामा सरकार में चल रही इस आपसी कलह पर क्या सोचते हैं, हमें कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही मध्य प्रदेश चुनाव से जुड़ी सारी अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।
आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए महत्वपूर्ण है। देश नीति को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।